हेलो एवरीवन, कैसे हैं हम सभी दोस्तों। आज मैं Reactjs में ड्रैग एंड ड्रॉप करना सीखेंगे। एक लिस्ट को आप रीअरेंज कर सकते हैं ड्रैग करके। तो यहाँ पर देखो वन ऊपर है तो मैं चाहती हूँ टू यहाँ पे आ जाए, ठीक है, थ्री यहाँ पे आ जाए। ये देखो ड्रैग हो रहा है, कितनी आसानी से हम किसी भी लिस्ट को रीअरेंज कर रहे हैं। तो मैं फाइव को उठा के यहाँ पे लिख दूंगी, फोर को यहाँ पे लिख दूंगी। तो अब इसको फिर से अरेंज करना है आपने, थ्री यहाँ पे लिख दो, फोर फाइव। अब बिल्कुल सीक्वेंस वाइज आ गया। वन को यहाँ पे रखना है, वन को यहाँ पे रख दो, इसको यहाँ पे रखना है, इसको यहाँ पे रख दो। ये होता है ड्रैग एंड ड्रॉप। बहुत ही ज्यादा यूज होने वाला जो कॉन्सेप्ट है, इसी को हम आज बनाना सीखेंगे। मैं आपको आज करवाऊंगी सिर्फ और सिर्फ लिस्ट के ऊपर। आप इमेज के ऊपर भी लगा सकते हैं। गेम बनानी है आपने, पजल गेम बनानी है, इमेज को मूव करना है, उसी के ऊपर सेम लॉजिक लगेगा। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इंपोर्ट करना है रिएक्ट। अगर आपको किसी और चीज के ऊपर ड्रैग एंड ड्रॉप लगाना है तो आप बता सकते हैं। रिएक्ट फंक्शन बनाओ एक ऐप, एक्सपोर्ट कर लेते हैं डिफॉल्ट ऐप। रिटर्न में जाके पहले इसको डिजाइन कर लेते हैं। एक लिस्ट बनानी है तो मैं यहाँ पे एक डिव लगा के इसको क्लास नेम ऐड कर देती हूँ, कंटेनर बना देते हैं और सीएसएस का कोड हटा देती हूँ। हटाने की वैसे जरूरत भी नहीं है, मैं रहने देती हूँ। तो आपके लिए आपके लिए ये जानना जरूरी नहीं है सीएसएस का कोड। यहाँ पे मैं ड्रैग एंड ड्रॉप लिख देती हूँ, तो अपने आप ये डिजाइन हो जाएगा। तो ये सेंटर में आ जाएगा, ठीक है, अपने आप डिजाइन हो गए। इधर मैं अपनी सीएसएस की फाइल ऐड कर देती हूँ। इंपोर्ट करना है ऐप डॉट सी एस एस। यहाँ पे बस एक प्रॉपर्टी आपने ऐड करनी है, वो मैं बता दूंगी कौन सी करनी है और कहाँ पे। तो मैं इधर यूएल लगा रही हूँ एक, इसको एक क्लास नाम ऐड कर देते हैं, लिस्ट नाम का इसको मैंने डिजाइन कर रखा है। एक एल आई टैग ऐड करो, इसके बीच में एक क्लास नेम ऐड कर दो, नाम इसका आइटम रख देते हैं। तो यहाँ पर देखो अपने आप इधर आ गए, ठीक है। ये वाला जो कर्सर आ रहा है ना, वैसे ये वाला कर्सर आपने ऐड करना है, इसी से पता चल जाएगा कि ये एक ड्रैगेबल एलिमेंट है। तो जिससे भी आपने एलिमेंट को ड्रैग एंड ड्रॉप करना हो ना, वहां पे जाके कर्सर ग्रैब कर देना है। ये देखो कर्सर ग्रैब करना है, ये मेरी छोटी सी सीएसएस की कोडिंग है। कर्सर आपने ग्रैब कर देना तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे देखो ये वाला कर्सर अलग है और यहाँ से देखो इसको ऐसे क्लिक करेंगे ना तो ऐसे लग रहा है कि हम इसको सच में ग्रैब कर रहे हैं। तो इसके लिए ये कर्सर आप ग्रैब लगा देना बस। बाकी देख लो आपने कोडिंग करनी है कि नहीं सीएसएस की। ये हो गया। सबसे पहले हम इसकी जो लिस्ट है वो क्रिएट करेंगे। इधर से नहीं क्रिएट करूंगी, मैं जाऊंगी जहाँ पे कॉन्स्ट एक बना लेते हैं आइटम्स। तो मैं जहाँ पे आइटम्स ऐड करूंगी सेट आइटम्स कर देते हैं, एक यूज स्टेट लगा देते हैं। इसके बीच सारी की सारी लिस्ट आपने क्रिएट कर लेनी है। आईडी के साथ मैं करूंगी आईडी एक, यहाँ पर एक लिखो टेक्स्ट रहेगा, टेक्स्ट में ऐड करूंगी आइटम वन।
यहाँ पे लगा दो कॉमा। जितने भी आपने लिस्ट में एलिमेंट्स ऐड करने हैं तो आपने इसको बस कॉपी पेस्ट कर लेना है। तो मैं चार लगा रही हूँ, तीन चार। जी आईडी जरूर चेंज कर देना, इसको पता चल जाएगा कि कौन सी आ, किस आईडी को मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। ये हो गया हमारे पास लिस्ट, इसको हम यहाँ पे शो करा देते हैं। आपने आ जाना है एल आई टैग में। शो कैसे कराते हैं, ये बहुत बार मैंने करवाया हुआ है। इसको हम मैप के साथ यूज करते हैं। मैप एक बार सीख लो आप, बहुत ही ज्यादा यूज होता है Reactjs में। मैप के साथ हम कुछ भी यहाँ पे शो करा सकते हैं Reactjs का कोड। आपने जिधर भी शो कराना है, मैंने यहाँ पे शो कराना है यूएल के बाद। आइटम्स नाम का एक वेरिएबल मैं ऊपर क्रिएट कर दूंगी, इसको मैं यूज कर रही हूँ मैप के साथ। यहाँ पे आपने दो वेरिएबल बनाने हैं, एक आइटम एक दूसरा बना देते हैं इंडेक्स नाम का। ये वाली जो तीन ब्रैकेट है इसको उठा के आपने एल आई टैग को आपने शो कराना है, तो इसके बाद आप इसको बंद कर दो। ये वाला जो आइटम्स वाला है इसको हम क्रिएट कर देंगे बाद में, फिलहाल यहाँ पे लिखो ये वाला है मेरे पास एल आई है ना, इसके बीच आपने एंगुलर ब्रैकेट के बीच लिखना है key is equal to item dot I D. ये आईडी हम वो ऊपर जो मेंशन की है ना वहां से हम उठा रहे हैं, बस इसको इतना लिखो और एल आई टैग के बीच आके प्रिंट कर दो सारी के सारी आइटम। आइटम को प्रिंट करना है डॉट साथ में इसका टेक्स्ट। ये वाला जो हमने वेरिएबल बनाया हुआ है आइटम्स वाला, इसको कॉपी करेंगे, इसको आपने डिफाइन कर देना है कहीं भी जाके, इधर ही आ जाते हैं या इसके बाद कर देते हैं कॉन्स्ट। ये वाला आइटम्स हमने किया हुआ है डिफाइन, सही है, इसी को मैं हमने यूज किया है तो हमें इसको डिफाइन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। रिफ्रेश करो तो मेरे पास एक दो तीन चार लिखा आ गया। ये कोड बेसिकली सिर्फ इनको शो कराने का था लिस्ट को, अभी इसमें ड्रैग का कोई कोड नहीं है। अगर आप लिस्ट यूज कर रहे हैं तो आप ऐसे लिस्ट अपनी शो करा सकते हैं। तो मेरे पास लिस्ट आ गई। अब बारी आती है ड्रैग एंड ड्रॉप की। तीन हमारे पास मेन फंक्शन है ड्रैग एंड ड्रॉप करने के, तीन मिलके काम करेंगे। जिधर भी जिस कंटेंट को आपने ड्रैग करना है, कोई इमेज है, कोई लिस्ट है, कोई आपके पास डिव है, उसके ऊपर आपने जहां पे जाना है। मैंने लिस्ट को करना है ड्रैग, तो ये वाला एल आई टैग जहां से स्टार्ट है, जहां से इसके एंगुलर ब्रैकेट खत्म है ना, इस एंगुलर ब्रैकेट के बीच आपने लगाना है। इधर लगा रही हूं मैं। सबसे पहले draggable is equal to true करो, तो ये ट्रू करना जरूरी है। ड्रैगेबल एक कीवर्ड है बना बनाया, इससे पता चल जाएगा कि हम इसको ड्रैग करेंगे। On drag start is equal to, जैसे हम पहले क्या बनाते थे यहाँ पर ऑन चेंज ऑन क्लिक ऐसे बनाते थे, लेकिन ये एक फंक्शन है बना बनाया ऑन ड्रैग स्टार्ट। तो अगर आप ड्रैग किसी चीज को करना चाहते हैं तो यहाँ पर फंक्शन ऑन ड्रैग स्टार्ट का लगेगा, एक स्टार्ट वाला रहेगा, तो आपने इसको कोई नाम दे देना है, हैंडल इसका नाम रख देते हैं स्टार्ट।
यहाँ पे आपने दो ऑब्जेक्ट पास कर देने, ई और एक इंडेक्स। एक जो स्टार्ट का रहेगा सेम ऐसे ही, जहाँ से एंटर करके सेम ऐसे ही बनाना है ऑन ड्रैग ओवर। अगर मैंने स्टार्ट यहाँ पर ऐसे लिखा है ऑन ड्रैग स्टार्ट तो ऐसे ही आना है, ठीक है। ये अगर डी कैपिटल है कैपिटल ही आनी है। तो ये फंक्शन है बने बनाए सेम ऐसे ही, जैसे ऑन क्लिक होता है ऑन चेंज होता है, तो हम इसको चेंज नहीं कर सकते, सेम ऐसे ही लिखना है। इसका नाम कोई दो, इसका नाम हैंडल ओवर रख देते हैं। दो हो गए फंक्शन, एक तीसरा इनका और है ऑन ड्रॉप। तीन ये मिलके ही काम करेंगे, किसी भी चीज को ड्रैग इन तीनों ने मिलके करना है, ड्रैग एंड ड्रॉप। इसका नाम कोई रख दो, हैंडल ड्रॉप नाम दे देते हैं। इधर आपने ई और इंडेक्स दो पैरामीटर या ऑब्जेक्ट पास कर देने हैं। तो ये हमारा कोड हो गया, तीनों मिलके बस ये काम करेंगे, तीनों की कोडिंग करेंगे। अब हम जहाँ पे चलते हैं, इधर आ जाओ। ये जो हमने बनाए हुए हैं लिस्ट बन गई, इसको हम एंटर कर देते हैं। लिस्ट के बाद ऐड करो कॉन्स्ट, एक नया नाम दो, इसका नाम है ड्रैग्ड आइटम रख देते हैं, कोई भी नाम दे दो, इसको सेट कर लो ड्रैग्ड आइटम। इसको नल छोड़ दो, बिल्कुल खाली छोड़ दो यहाँ पर। कॉन्स्ट पहला हैंडल उसकी बारी, हैंडल स्टार्ट वाला हम इसको यूज करेंगे। इधर भी आपने एक ये वाले जो ई और इंडेक्स वहां पे हमने पास किया था ना, इसको हम यूज करेंगे ई और इंडेक्स। बस हम क्या करेंगे, सेट कर दो जो ड्रैग्ड आइटम है, ये वाली जो ड्रैग्ड आइटम है इसको सेट कर दो। इंडेक्स सेट करना है लेकिन ऐसे नहीं, हम इसको करेंगे जो मेरे पास आइटम्स वाला वेरिएबल है उसको एरे के साथ करेंगे। एरे के बीच इंडेक्स भी बीच के बीच क्या आएगा, एक आईडी, दो आईडी, तीन आईडी, आईडीज आ जानी इसकी सारी की सारी। मतलब पहली लिस्ट, दूसरी लिस्ट, तीसरी लिस्ट, तो इंडेक्स के बीच अपने आप वो मूव होता रहेगा, पता चल जाएगा कि कौन सी आईडी को हमने मूव करना है। तो यहाँ पर इसको लगाओ, ये वाला नहीं आएगा, ये तो इसको हटाओ, बस ये इतना ही है मेरे पास। यहाँ पर ये बंद हो जाना है, इसको कर दो। ये एक हमारा हो गया फंक्शन खत्म, एक फंक्शन की कोडिंग हो चुकी है। दूसरा बनाओ कॉन्स्ट, नाम इसको दो हैंडल ड्रॉप का। ड्रॉप के बीच हम क्या लगाएंगे, जो हमने ऑब्जेक्ट पास किया है। दूसरा बनाओ एक, इसका नाम है ड्रॉप इंडेक्स रखूंगी, कोई भी नाम दे दो इसको। हैंडल स्टार्ट ने इसको बोलना है कि आप इसको ड्रैग कर सकते हैं, ठीक है। ड्रॉप ने क्या करना है, उसको ड्रैग करके कहीं भी हमने रखना हो, ठीक है, ड्रॉप करना है, हमने इसको छोड़ देना है, तो वो हम कैसे करेंगे, इसको हम यहाँ पर खुद टाइप करेंगे। कॉन्स्ट बना लो एक, यहाँ पे बनाओ कॉन्स्ट, इसको कोई नाम दो।
नाम इसको दे देते हैं drag index is equal to E dot data transfer. तो ये ऐसे ही आएगा, डेटा हमने ट्रांसफर करना है, data transfer dot get data, जहाँ पे लिखो किसको करना है, इंडेक्स को। तो ये वाला जो मैंने लिखा है ना, ये कोड सेम ऐसे ही आएगा, ठीक है। ई ई वाला ये वाला हमारा वेरिएबल है, जहाँ ऑब्जेक्ट है, इसको यूज कर रहे हैं, इसको यूज करके हमने डेटा ट्रांसफर करना है। तो ये सारा काम डेटा ट्रांसफर का ही है। मैंने एक आइटम को उठा के ऊपर लेके जाना है, मतलब डेटा ट्रांसफर हो रहा है। तो गेट डेटा वो क्या करेगा, गेट करेगा, हमने जो जो भी डेटा ट्रांसफर किया है उसको वहां पर गेट करके उधर ही रख देगा जिधर मैं चाहती हूँ। तो ये हमारे फंक्शन है बने बनाई। कॉन्स्ट अपडेट वाला एक नया बना लो, update items is equal to कैसे होगा, जहां पर तीन डॉट लगाओ आइटम्स, ये तो बहुत बार मैंने करवाया हुआ है। इसको वो क्या करेगा, जो भी आपने जितने भी फंक्शंस आपने इसको ऐड और डिलीट भी बोलते हैं, मैंने कोई भी आइटम्स इसको जहां से ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, इसको ऐड करना भी बोलते हैं, ऐड ही हो गया। यहाँ पर मैं किसी भी आइटम को उठाऊंगी, इसको उठा के मैंने ऊपर लेके जाना है, मतलब ऊपर जाके ऐड कर दिया, तो उसके लिए मैं ये वाला यूज करूंगी तीन डॉट। रिमूव भी करना पड़ेगा, किसको करना है, अपडेट जो आइटम्स है, ड्रैग्ड आइटम जितनी भी है इसको रिमूव करना है, तो डॉट स्प्लाइस के साथ हम इसको करेंगे। तो स्प्लाइस वाला कोड हम लगाएंगे। ये स्प्लाइस वाला कोड सेम किसी भी आइटम को डिलीट करना है या फिर ऐड करना है ना, इंसर्ट करने के लिए या डिलीट करने के लिए यूज करते हैं, उसके लिए मैं इसको यूज कर रही हूँ कि मैंने किसी भी आइटम या लिस्ट को एक जगह से उठा के दूसरी जगह इंसर्ट कर देना है, ठीक है। उसके लिए हम यूज करेंगे स्प्लाइस। तो मैं यहाँ पर किसको करना चाहती हूँ स्प्लाइस, ड्रैग इंडेक्स को, कॉमा वन लिखना जरूरी है, जहाँ पे हम इसकी वैल्यू लिखेंगे वन। ये कर देगा इसको रिमूव। इंसर्ट करना है, अपडेट कर दो, किसको करना है, आइटम्स को, डॉट स्प्लाइस। पहला क्या करेगा, रिमूव करेगा, दूसरा क्या करेगा, इंसर्ट करेगा। स्प्लाइस पहले ही मैंने बताया, रिमूव और ऐड करने के लिए, इंसर्ट या रिमूव करने के लिए यूज होता है किसी भी आइटम को। तो मैं यहाँ पे स्प्लाइस यूज करके जो मेरे पास ड्रॉप इंडेक्स है उसको मैं इंसर्ट करूंगी, जीरो मैं यहाँ पे वैल्यू लिखूंगी, जीरो से स्टार्ट होगा ड्रैग्ड आइटम। तो इसको मैं करना चाहती हूँ इंसर्ट। दो मेथड यूज होने हैं, ये है रिमूव करने के लिए, ये है इंसर्ट करने के लिए। सेट कर लो, थोड़ी स्पेस दे देते हैं, सेट कर लो जो आइटम्स है आपके पास, अपडेट वाला यहाँ पे कॉल कर दो। अपडेट आइटम्स को हम यहाँ पे सेट वा आइटम वाले वेरिएबल के बीच सेट कर देंगे, सेट ड्रैग्ड आइटम नल, बाद में इसको बिल्कुल खाली छोड़ देंगे। पहले इसको रिफ्रेश कर देते हैं। तो यहाँ पर हैंडल ओवर, ओवर वाला नहीं लगाया हमने ना, तो यहाँ पर हैंडल ओवर वाला पहले लगा देते हैं, इधर कहीं भी लगा दो, कॉन्स्ट बना लो एक हैंडल ओवर का, ओवर करना जरूरी है जब भी वहां पर हम किसी भी आइटम को वहां पे रख देते हैं। मान लो हमें जब वहां पर ड्रैग कर देती हूँ, ड्रैग ड्रॉप कर दी, उसके बाद ओवर हो जाए, ऐसा ना हो कि वो एलिमेंट वहां पे घूमता ही रहे। जैसे जैसे मूव कर, माउस यहाँ से मूव करती जाऊंगी, माउस के साथ ही वो घूमता ना रहे, उसको ओवर करना जरूरी होता है। ओवर कैसे करेंगे, जस्ट ई डॉट प्रिवेंट कर दो default, E dot prevent default, तो ये अपने आप ओवर हो जाएगा, सारी की सारी उसकी फंक्शनैलिटी वहां पे ही रोक देगा। एक बार मैंने इसको ड्रैग ड्रॉप कर दिया, वहां पे ही रुक जाए, उसके बाद ये वो चला गया ऊपर। ये ऐसा ना हो मैं कर्सर ऐसे मूव कर रही हूँ ना तो वो अपने आप, यहाँ पर देखो थोड़ी सी प्रॉब्लम है, वो भी हम देखते हैं। जैसे जैसे मैं कर्सर मूव करती जाऊंगी, ऐसा ना हो कि वहां पर ये रुक गई ना। तो यहाँ पर अब ये वाले इशू है, ये बहुत ही ज्यादा इशू आता है, इसको आपने रिमूव करना होता है। जैसे जैसे आप ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं ना, उसकी एक कॉपी बनती जाती है। तो हर बार ऐसे ही होता है, अगर आप स्टार्टिंग में करते हैं ना ड्रैग एंड ड्रॉप, इसकी एक कॉपी बनती जाएगी, इसको हमें रिमूव करना पड़ेगा। हम चले जाते हैं जहां पर हमने फर्स्ट वाला लगाया हुआ था, ये वाला हैंडल स्टार्ट है ना, इसी के बीच हम एक नया कोड लगाते हैं। ई डॉट डेटा ट्रांसफर करना है, डॉट सेट कर दो डेटा, कौन सा करना है, इंडेक्स, जहां पे लिखो कॉमा इंडेक्स। पहले इसको रिफ्रेश करो, पहले टेस्ट कर लेते हैं। टू को उठाना है तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, is not a function. मैंने इसको कैसे लगाया हुआ है, जहां से ये स्टार्ट हुआ, ई डॉट डेटा ट्रांसफर करना है, यहाँ पे आएगा डी कैपिटल आनी है पहले तो, इसको उठाओ, अब सही है। तो यहाँ पे डी कैपिटल बनाओ, तो ये मैंने अपनी तरफ से कुछ नहीं लिखा, ये बना बनाया फंक्शन है। अब इसका जो वर्किंग है वो आपको पता तो चली गई होगी। जहां पे मैं इसको बोल रही हूँ कि मैंने ट्रांसफर करना है डेटा, लेकिन वही डेटा ट्रांसफर करो जिसको मैं उठा रही हूँ, तो उसकी कॉपी नहीं बनेगी। तो ये क्या कर रहा था, जहां से मैं फोर उठा रही थी ना, इसकी सारी की सारी मल्टीपल कॉपीज क्रिएट कर रहा था, उसको पता ही नहीं चल रहा था मैं कौन सी आइटम उठा रही हूँ, किसको बोल रही हूँ कि मैंने इसको ड्रैग करना है। अब मैंने यहाँ पे उसको बोल दिया कि मैंने इंडेक्स वाले को करना है, तो यहाँ पर बस इंडेक्स लिखो, अपने आप उसको पता चल जाएगा कि बस इसको ही ड्रैग करना है, बाकी को हम कुछ भी नहीं करेंगे, फिर इसकी कॉपी बननी हट जाएगी। तो यहाँ पर मैं एक लिख देती हूँ, यहाँ पे तीन लिखो, यहाँ पे चार लिखो, तो यहाँ पर इसको उठा के यहाँ पे लिख दो, कंप्लीट हो गया ना। जैसे मर्जी ड्रैग एंड ड्रॉप करते जाओ, आप इसको रीअरेंज कर सकते हैं। तो आप ऐसी लिस्ट बनाओ, अगर आप स्टूडेंट डाटा हैंडल करना चाहते हैं, कोई भी डेटा है आपने हैंडल करना है, उसको आप डायरेक्ट इधर से ही रीअरेंज कर सकते हैं, कोडिंग के साथ ना करो, ठीक है। अगर आप गेम भी क्रिएट करना चाहते हैं, पजल गेम होती है, आपने इमेज को मूव करके कहीं और लेके जाना है, then आप वहां पर भी लगा सकते हैं। ये था हमारा टॉपिक, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।